ओम शांति। 17/4/2023 के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं। मुरली का विशेष आज का पॉइंट है आज्ञाकारी बनना, वफादार, ईमानदार। बाबा ने कहा अगर बाप का आज्ञाकारी नहीं बनते हैं, अवज्ञा करते हैं, तो माया भी कच्चा ही खा जाती है। ऐसा थप्पड़ मारती है जो बाबा से दूर कर देती है। इसलिए बाबा का आज्ञाकारी बन कर के चलना है, अर्थात श्रीमत पर पूरा पूरा चलना है। मीठे बच्चे, माया के वश हो ईश्वरीय मत के विरुद्ध कोई कार्य नहीं करना है। कभी भी बाप की निंदा नहीं कराना है। क्वेश्चन है, माया भी बाप की मददगार है कैसे? आंसर, <clears throat> जब देखती है कोई श्रीमत की अवज्ञा करते हैं, बाप का कहना नहीं मानते, श्रीमत पर नहीं चलते, तो वह कच्चा खा लेती है, थप्पड़ मार देती है। शाना वह जो बाप की याद से माया को परख उसके वशीभूत ना हो। गीत के बोल हैं, मुझको सहारा देने वाले, ये दिल कहे तेरा शुक्रिया। ओम शांति। बच्चों ने ये महिमा किसकी सुनी? परम पिता परमात्मा की। बच्चे जानते हैं कि ऐसे बाप को याद करके उनसे अब स्वर्ग का वर्षा लेना है। बाप का तो फरमान है निरंतर मुझे याद करो और अपने को आत्मा रूप में बच्चे समझो। यही मंजिल है। बाप का निवास स्थान तो अब मधुबन ही है। अब बाप से वर्षा कैसे मिले? जितना जो बाप को याद करते हैं उतना उनके पाप कटते जाते हैं, और जो बाप के वर्षे को याद करते रहते हैं उनके खाते में खजाना जमा होता जाता। यह एक किस्म का व्यापार है जो बाप सिखलाते हैं। ऐसे बाप को तो निरंतर याद करना पड़े। अगर याद नहीं करते तो माया पत्थर मारती है। माया कोई कम नहीं है। भल कोई कितना भी कहे मैं बच्चा हूँ, भल स्थूल व सूक्ष्म सर्विस भी करता रहे, लेकिन बाप से योग लगाना नहीं जानते तो उसे सपूत बच्चा नहीं कहेंगे। बाप तो कभी किसी पर गुस्सा नहीं करते।
कभी और दृष्टि से नहीं देखते, परंतु चलन ऐसी दिखाते हैं जो समझते हैं ये आसुरी मत का है। माया एक ही गुस्से से एकदम खत्म कर देती है, फिर कितना विघ्न डालते हैं। उनका जितना बड़ा पाप बनता है उतना अज्ञानी मनुष्यों का नहीं बनता। कई नज़दीक रहते हुए जरा भी पहचानते नहीं। बाप कहते हैं ये ड्रामा में नूंद है, जो सुनते हुए जैसे कि सुनते ही नहीं, तो बाबा क्या करे। आजकल मनुष्यों के ऊपर कितना भी आशीर्वाद करो, प्यार करो, परंतु बैठे बैठे अपने को भस्मासुर बना देते हैं। वास्तव में ईश्वरीय संप्रदाय और आसुरी संप्रदाय में रात दिन का फर्क है। इस दुनिया में किसी का बाप के साथ योग नहीं है। ऐसे बाप को फिर आकर के, हाँ, ऐसे बाप फिर आकर के ईश्वरीय संप्रदाय बनाते हैं। तुम्हारे में भी कोई तो ईश्वर के बन उनकी श्रीमत पर चलते हैं, और जो नहीं चलते वह भस्मासुर बन जल मरते हैं। तुम ईश्वरीय मत से स्वर्ग का मालिक देवता बनते हो, और कोई स्वर्ग जाने के बदले काम चिता पर बैठ भस्मीभूत हो जाते हैं। बाबा बच्चों को कितना युक्ति से उठाते हैं, परंतु माया ऐसी है जो वार करती है, जो निंदा कराने के निमित्त बन पड़ते हैं। जो शाने बच्चे हैं वह तो कदम कदम पर बाप की श्रीमत पर चलते हैं। बाप की पहली पहली आज्ञा है, मुझ पारलौकिक बाप को याद करो तो सुधार हो। याद से ही परिवर्तन होगा, सुधरेंगे। बाबा को याद नहीं करेंगे तो कभी भी सुधार नहीं आ सकता है। कितना हम ज्ञान सुनाएं, कुछ भी करें, परंतु याद से ही विकर्म विनाश होते हैं और शिव बाबा की याद से ही जीवन में परिवर्तन आता है। जो बाप से योग नहीं लगाते, श्रीमत पर नहीं चलते, तो माया बेटी उन्हें खा लेती है। आज बाबा माया को बेटी बना रहे हैं। माया को बेटी कहते हैं क्योंकि मदद करती है ना बाबा को। बाप तो परम धाम से आए हैं बच्चों को पढ़ाकर नर से नारायण बनाने, फिर भी ऐसे बाप के नाफरमान बरदार बन जाते हैं। बाहर निकलने से ही माया का थप्पड़ लग जाता है।
फिर तरस पड़ता है। कहाँ कहाँ बेचारी कन्याओं माताओं का बंधन आ जाता है। काम का हल्का नशा भी हुआ तो गिर पड़ते हैं। फिर अबलाओं पर कितने अत्याचार होने लगते हैं, कितनी बेचारी बांझ हो जाती हैं। इतनी सबका पाप उन पर ही चढ़ता है। बड़ी कड़ी सजा खाते हैं। बात मत पूछो। माया जानती है कल्प पहले वाले कौन कौन हैं जिन्होंने मुझे जीत बाबा का तरफ लिया, वह भी शानी है। देखती है ये बाबा की अवज्ञा करते हैं तो ताला बंद कर देती हैं। बाप जानते हैं वह अबलाएं कन्याएं भारत का कल्याण करती हैं। बाप को माताओं का बहुत फुरना रहता है। तुम बच्चों को कन्याएं भारत का कल्याण करती हैं। तुम बच्चों को माताएं को भी फुरना होना चाहिए। हाँ, तुम बच्चों को बाबा ने कहा माताओं को भी फुरना होना चाहिए, अपना अहंकार नहीं रहना चाहिए। बाप खुद कहते हैं वंदे मातरम। भगवान माताओं की वंदना करते हैं, बड़ी संभाल करनी है, कोई ऐसी डर्टी चलन नहीं चलनी है। अपने आप से पूछना है कि हम कोई उल्टा धंधा तो नहीं करते हैं। बाप कहते हैं तुम बाप से वर्षा लो, तुम देवता बनने आए हो। धर्म की स्थापना में अनेक विघ्न तो पड़ते हैं। क्राइस्ट के समय में भी ऐसे कोई निकले जिन्होंने निंदा आदि की। आसुरी संप्रदाय ने मार डाला, पहचाना नहीं। अब उनके कितने चर्च आदि बनते हैं, परंतु इससे कुछ फायदा नहीं। माया के वन तमो प्रधान बन जाते हैं। जहाँ भी हैं वहाँ से मिलता कुछ भी नहीं, जहाँ जाते हैं कुछ भी नहीं मिलता। इनसे क्या मिलेगा? वह सिर्फ कहते हैं तुमको पवित्र बनना, पवित्र बनना व रहना चाहिए, परंतु अपवित्र ही रहते हैं। हम्म, कोई पवित्र बनता ही नहीं, सिर्फ उनका भजन गाते रहते हैं। जो पवित्र बने, जिन्होंने जीवन को श्रेष्ठ बनाया, ऊंच बनाया, तो सिर्फ उनकी महिमा करते रहते हैं, भजन गाते रहते हैं, तो मिलेगा कुछ भी नहीं। अब देखो सब कब्र दाखिल हो गए हैं।
ज्ञान का जरा भी पता नहीं, क्रोध भी बहुत कड़ा है, जिससे अपने को भस्मासुर बना देते हैं, फिर जमा होने के बदले घाटा हो जाता है। आते हैं तकदीर बनाने, कहते हैं बाबा से स्वर्ग का वर्षा लेने आया हूँ। अच्छा, बाप को पूरा याद करना पड़ेगा, उनकी श्रीमत पर चलना है, नहीं चलेंगे तो फिर जैसे का वैसा बन जाएंगे, फिर कल्प कल्प गिरते ही रहेंगे, फिर कभी उठ नहीं सकेंगे। अभी पुरुषार्थ किया तो ऊंच ते ऊंच बन सकते हैं। बाबा कितना समझाते हैं। बोर्ड पर भी लिखा हुआ है, ईश्वरीय विश्वविद्यालय परम पिता परमात्मा ने स्थापन किया, उनसे स्वर्ग की राजाई का वर्षा पाना है। अगर यहाँ आकर और फिर चले जाएं तो सब कहेंगे शायद ईश्वर नहीं है जो ऐसे छोड़ करके निकलते हैं। कितने संशय बुद्धि बन पड़ेंगे, उन पर सबका पाप चढ़ जाता है। श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो श्रेष्ठ कैसे बनेंगे? श्रीमत पर चलने से तुम्हारा कोई नुकसान नहीं हो सकता। वह बाप ही है, बाप भी है, धर्मराज भी है। धर्मराज देखते हैं क्या क्या पाप करते हैं, मेरी ग्लानि करते हैं, बड़े कायदे हैं, परंतु बच्चे समझते नहीं। हाथ उठाते हैं, हम लक्ष्मी नारायण को वरेंगे, और काम ऐसे करते हैं जो बात मत पूछो। आगे चलकर ये कितना, हम्म, बाबा कहते ऐसे आगे चलकर ये कितना ऐसा बन जाएगा जो कोई पतित किला, ये किला ऐसा बन जाएगा जो कोई पतित अंदर आ नहीं सकेगा। अभी तो माया बहुतों को नाक से पकड़ लेती है। वह निराकार बाप इन आँखों का लोन ले आए हैं तो देखते हैं ये फर्स्ट क्लास बच्चा है, ये कांटा है। बाप समझाते हैं बच्चे तुमको तो स्वर्ग का मालिक बनना चाहिए, तुम ऐसा पुरुषार्थ क्यों नहीं करते? बाबा सर्वशक्तिमान हैं, माया पर जीत पहनाने आते हैं, कहते हैं मीठे बच्चे कुछ सजाओं से तो डरो। भक्ति मार्ग में भगवान से डरते हैं, कोई ऐसा ना कर्म करें जो भगवान से हमें सजा खानी पड़े। हाँ, या फिर प्यार है, प्यार से भी गलत काम नहीं करते, रिगार्ड है, रिस्पेक्ट है तो भी गलत काम नहीं करते। लेकिन यहाँ पर भी बाबा ने कहा कुछ मेरे से नहीं, मैं पालना अच्छी कर रहा हूँ, पर धर्मराज से तो डरो।
श्रीमत पर आज्ञाकारी बनो, अपने पर रहम करो। माया के वश कुछ भी करेंगे तो भूत बन जाएंगे। भवानी माता कहा जाता है, कोई तो भवानी का वारिस बन जाते, कोई भूत बन जाते। तुम सब भवानी माताएं हो जो ज्ञान अमृत पिलाती हो। वफादार बच्चों पर माता पिता की आशीर्वाद रहती है। वफादार नहीं तो शांति से जाकर कहाँ दूर रहो। बाबा कहते हैं अगर वफादार नहीं है तो रहने की आवश्यकता नहीं है, शांति से कहीं जाकर के दूर रहो। बाबा को वफादार, ईमानदार, आज्ञाकारी बच्चे चाहिए, ईमानदार, सच्चाई, सफाई वाले चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। रात्रि क्लास है सत्रह छः अड़सठ। मीठे मीठे बच्चे जब यहाँ आते हैं तो समझते हैं हम बाबा के पास जाते हैं। मधुबन में जब जाते हैं तो बाबा के पास जाते हैं, बाबा से सुनते हैं। जब अपने अपने सेंटर पर जाते हैं तो सामने बाप दादा नहीं बैठते, कहाँ कहाँ गोप भी चलाते हैं। मुरली तो सहज है, एक्चुअली तो बहनें मुरली सुनाती हैं सब सेवा केंद्र पर, लेकिन कहाँ कहाँ बहन नहीं होती तो भाई भी सुनाते हैं जो समर्पण भाई होते हैं। तो सामने बाप दादा नहीं बैठते, कहाँ कहाँ गोप भी चलाते हैं। मुरली तो सहज है, कोई भी धारण कर क्लास करा सकते हैं। ब्राह्मणियाँ बैठी हैं तो बाबा पूछते हैं, कोई मुरली पढ़कर फिर मुरली का सार सुनाते हैं, कोई मुरली पढ़कर सुनाते हैं। जो मुरली हाथ में उठाकर सुनाते वो हाथ उठावें, मुरली हाथ में नहीं उठाकर बिगर मुरली ऐसे ही सुनाते हैं वो भी हाथ उठावें। मुरली हाथ में तो होनी ही चाहिए ना, पढ़े हुए हैं फिर सार बैठ सुनाते हैं। कोई मुरली पढ़कर सुनाते, नंबर बार तो है ना। महारथी, घोड़ेसवार और प्यादे सभी तो एक्यूरेट नहीं पढ़ते, कोई तो पढ़ते ही रहते हैं, एडिशन कर रहस्य भी सुनाते रहते हैं, रसीले नमूने सभी ऐसे नहीं समझा सकते। यहाँ तो बाप बैठे हैं, बाप बच्चों को कहते हैं कोई भी बात में संशय होना नहीं चाहिए।
एक बाप ही सभी कुछ सुनाते हैं। उन स्कूलों में तो अनेक पढ़ाने वाले हैं, अलग-अलग पढ़ाते हैं। यहाँ तो एक ही पढ़ाते हैं, एक ही ऑब्जेक्ट है, इसमें प्रश्न पूछने का रहता ही नहीं। सुबह को यहाँ बैठ बच्चों को याद की यात्रा में मदद करता हूँ। ऐसे नहीं सिर्फ तुमको याद करता हूँ, सारे बेहद के बच्चे याद रहते हैं। तुमको इस याद से सारे विश्व को पावन बनाना है। उंगली तुम किसमें देते हो? पवित्र तो सारी दुनिया को बनाना होता है ना। तो बाप सभी बच्चों पर नज़र रखते हैं, सभी शांति से चले जावें, सभी को अटेंशन खिंचवाते हैं। जिनका योग है वह उठाते हैं। बाप तो बेहद में ही बैठेंगे। मैं आया हूँ सारी दुनिया को पावन बनाने, सारी दुनिया को करंट दे रहा हूँ तो पवित्र हो जाएं। जिनका योग होगा समझेंगे बाबा अभी बैठ याद की यात्रा सिखला रहे हैं, जिससे विश्व में शांति होती है। तो बच्चों को भी याद किया जाता है, वह भी याद में रहते हैं तो मदद मिलती है। अच्छी रीति याद करते हैं वह थोड़े हैं, मददगार बच्चे भी चाहिए ना। खुदाई खिदमतगार निश्चय बुद्धि से याद करेंगे ना। तुम्हारी पहली सब्जेक्ट है पावन बनाने की। गोया तुम बच्चे निमित्त बनते हो बाप के साथ। बाप को बुलाते हो, हे पतित पावन आओ। अभी वह अकेला क्या करेगा? खिदमतगार तो चाहिए ना, जो बाबा की मदद करें वो बच्चे तो बाबा को चाहिए ना। तुम जानते हो विश्व को शांत बनाकर उस पर राज्य करेंगे। ऐसी बुद्धि होगी तो नशा चढ़ा हुआ होगा। तुम बच्चों को भारत को हेवन बनाना है। तुम जानते हो बाप की श्रीमत से भारत को हेवन स्वर्ग बनाना बाबा के साथ से और बाबा की श्रीमत से। हम अपने योग बल से अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हैं। नशा रहना चाहिए, इसमें कोई स्थूल बात तो है ही नहीं। यह है रूहानी। बच्चे समझते हैं हर कल्प बाप इस रूहानी बल से हमको विश्व का मालिक बनाते हैं। यह भी समझते हैं शिव बाबा ही आकर स्वर्ग की स्थापना करते हैं। दुनिया को यह भी पता नहीं।
परम पिता परमात्मा नई दुनिया की स्थापना करते हैं, कब, कैसे, बिल्कुल ही नहीं जानते। गीता में भी आटे में लून है, बाकी तो सभी झूठ ही झूठ है। तो बाप आकर के सत्य बनाते हैं। भारत का योग बल तो नामी ग्रामी है। बाप कहते हैं हठ योगी राजयोग सिखला ना सके, परंतु आजकल तो झूठ बहुत है ना, सच के आगे इमिटेशन बहुत होती है, इसलिए सबको कोई मुश्किल, हाँ, इसलिए सच को कोई मुश्किल ही जानते हैं। झूठी माया झूठी काया झूठा सब संसार है, और परमात्मा के नाम पर इतने सब लोग निकले हैं, झूठी झूठ हैं। तो सत्य बाबा जो आता है, जिसको सत्यम शिवम सुंदरम कहा जाता है, God is truth, truth he God है। तो बाबा ने कहा फिर हर कोई इस कलयुग में सत्य को मानते नहीं, अगर मानते मुश्किल ही जान सकते हैं। ये तो बाप ही आकर के राजयोग सिखलाते हैं। बाप कहते हैं कल्प कल्प ऐसे होता है। अभी तुम आस्तिक नास्तिक से आस्तिक बन गए हो, प्राचीन ऋषि मुनि नहीं जानते, तो औरों के पास ये कहाँ से आया? उन्होंने भी कहा नेति नेति हम भगवान को नहीं जानते, गीता के ज्ञान को ही नहीं जानते। ये दादा भी बहुत पढ़ते थे, गीता पाठी थे, कभी भी जीवन में गीता मिस नहीं की। अभी समझ मिली है, जानते हो दुनिया तमो प्रधान है, बिल्कुल बेसमझ है। भारत समझदार था, भारत का ही खेल है। दूसरे धर्म कब आते हैं यह भी बच्चे समझते हैं। मूल वतन सूक्ष्म वतन को तो तुम समझ गए हो, सिर्फ तुम ब्राह्मण ही यह नॉलेज पाते हो, देवताओं को तो यह दरकार ही नहीं है। तुमको सारे विश्व की अब नॉलेज है। तुम पहले शूद्र वर्ण के थे, फिर ब्रह्मा कुमार बने, तो यह नॉलेज देते हैं, जिससे तुम्हारी डिटी डिनास्टी स्थापन हो रही है। तो बाप आकर ब्राह्मण कुल सूर्यवंशी चंद्रवंशी डिनास्टी स्थापन करते हैं, वह भी इस संगम पर स्थापन करते हैं। और धर्म वाले फट से डिनास्टी नहीं स्थापन करते, उनको गुरु नहीं कहा जाता। बाप ही आकर धर्म की स्थापना करते हैं। तो बाप कहते हैं अभी फिर से फोड़ना है बाप की याद का, जिसमें घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। पुरुषार्थ कर धंधा आदि भी करते रहें और याद भी करते रहें हेल्दी बनने के लिए।
बाप कमाई बड़ी जोर से कराते हैं, इसमें सभी कुछ भूलना पड़ता है। हम आत्मा जा रही हैं, प्रैक्टिकल कमाई कराई जाती है। खाते हो तो क्या बाप को याद नहीं कर सकते हो? हाँ, खाता, खाना खाते बाबा को याद नहीं कर सकते? कपड़ा सिलाई करते, बुद्धि योग बाबा की याद में रहे। किचड़ा तो निकालना है ना, नेगेटिविटी का जो आत्मा में किचड़ा भरा हुआ है, बाबा ने कहा वो तो निकालना है। बाप कहते हैं शरीर निर्वाह के लिए भल करो, है बहुत सहज। समझ गए हो चौरासी का चक्र पूरा हुआ। अब बाप राजयोग सिखाने आए हैं। ये वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी इस समय रिपीट होती है, कल पे पहले जैसी ही रिपीट हो रही है। रिपीटेशन का राज भी बाप ही समझाते हैं, कहते भी हैं world repeat, one God one religion कहते हैं ना। वहाँ ही शांति होगी, वह है अद्वैत राज्य। द्वैत माना आसुरी रावण राज्य, वह है देवता, यह है दैत्य। आसुरी राज्य और फिर दैवी राज्य का भारत पर ही खेल बना हुआ है। भारत का आदि सनातन धर्म था, पवित्र प्रवृत्ति मार्ग था। फिर बाप आकर पवित्र प्रवृत्ति मार्ग बनाते हैं। हम सो देवता थे, फिर कला कम होती गई। हम सो शूद्र डिनास्टी में आए। बाप पढ़ाते ऐसे हैं जैसे टीचर लोग पढ़ाते हैं, स्टूडेंट सुनते हैं। अच्छे स्टूडेंट पूरा ध्यान देते हैं, मिस नहीं करते। ये पढ़ाई रेगुलर पढ़नी चाहिए। ऐसी गॉडली यूनिवर्सिटी में एब्सेंट होना नहीं चाहिए। बाबा गुये गुये बातें सुनाते रहते हैं। अच्छा, गुड नाइट। रूहानी बच्चों को नमस्ते। सार है aaj ki murli का। बाप को आज्ञाकारी वफादार बनाकर आशीर्वाद लेने के पात्र बनाना है। कोई भी अवज्ञा नहीं करनी है। बाप का आज्ञाकारी वफादार बनकर आशीर्वाद लेने का पात्र बनाना है और बनना भी है। कोई भी अवज्ञा नहीं करनी है। सेकंड पॉइंट, कभी कोई उल्टी चलन चलकर अपनी तकदीर को लकीर नहीं लगानी है। भस्मासुर नहीं बनना है। धर्मराज की सजाओं का डर रखना है। वरदान, दिल में एक दिलाराम बसाकर सहज योगी बनने वाले सर्व आकर्षण मूर्त, सर्व आकर्षण मूर्त भव। दिलाराम को दिल देना अर्थात दिल में बसाना।
इसी को ही सहज योग कहा जाता है। जहाँ दिल होगी वहाँ ही दिमाग भी चलेगा। जब दिल और दिमाग अर्थात स्मृति, संकल्प, शक्ति सब बाप को दे दी, मन, वाणी और कर्म से बाप के हो गए, तो और कोई भी संकल्प किसी भी प्रकार का आकर्षण आने की मार्जिन ही नहीं। स्वप्न भी इसी आधार पर आते हैं। जब सब कुछ तेरा कहा तो दूसरे आकर्षण आ ही नहीं सकते। सहज ही सर्व आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। स्लोगन, बाप से और ईश्वरीय परिवार से जिगरी प्यार हो। बाप से ईश्वरीय परिवार से जिगरी प्यार हो तो सफलता मिलती रहेगी। आज का अव्यक्त इशारा, संपूर्णता को समीप लाने के लिए सिर्फ दो शब्द याद रखो। मैं बिंदु हूँ और बाप भी बिंदु है, लेकिन बिंदु के साथ साथ सिंधु भी है। तो एक बिंदु को याद और एक रस अवस्था, एक की हिम्मत, एक के ही इस कर्तव्य में मददगार बनो। बाकी विस्तार में जाने की दरकार नहीं। विस्तार में जाना है सिर्फ सर्विस प्रति। अगर सर्विस नहीं तो बिंदु उसके आगे अपने बिंदु को, बिंदु उसके आगे अपनी बुद्धि को चलाने की आवश्यकता ही नहीं। बिंदु लगा दो हर बात को, अपनी बुद्धि फिर नहीं चलानी है। यही सहज विधि है संपूर्णता को प्राप्त करने की। ओम शांति।